Hey guys, welcome back to my channel. I hope you guys are safe and doing great. So आज की वीडियो में आप लोग साथ शेयर करने वाली हूँ purple haul. बेसिकली ये purple haul है, बट मैंने कुछ चीज़ें अमेज़ोन से भी परचेज़ की तो वो भी मैंने इसमें इंक्लूड कर ली क्योंकि वो एक दो चीज़ें हैं, और मैंने एक दो चीज़ें फ्लिपकार्ट से भी लिए तो वो भी मैंने इसमें इंक्लूड कर दिया। उन चीज़ों के लिए अलग से वीडियो बनाना वो मुझे ठीक नहीं लगा तो मैंने इसी में इंक्लूड कर दिए। तो ओवरऑल ये कहलाएगा Amazon plus Flipkart plus Purplle haul. So यार चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट बिफोर that, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो यार, करो ना, क्योंकि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मुफ्त है। So without wasting more time let's get started. Okay, so ये हैं वो सारे प्रोडक्ट्स जो मैंने परचेज़ किए हुए हैं। तो अब मैं आपके साथ एक एक से ये शेयर करने वाली हूँ। तो फर्स्ट है ये बायोटिक का advance Ayurveda bio coconut whitening plus brightening cream. ये फॉर ऑल स्किन टाइप्स है, ये लिखा हुआ है, एंड ये 100% आयुर्वेदिक है। ये आपको 50 ग्राम मिलता है। एंड मैं आपको इसको आउट ऑफ पैकेजिंग, ये है कार्डबोर्ड पैकेजिंग, एंड मैं आपको इनर पैकेजिंग दिखाती हूँ। तो ये है एक plastic packaging and it literally smells like coconut, you know, oh my god. And इसका जो टेक्सचर है वो ग्रीसी नहीं है, चिपचिपा नहीं है, बहुत अच्छा टेक्सचर है। सो ये है मेरा फर्स्ट प्रोडक्ट। ये मैंने पर्पल से बाय किया है। मैं आपको प्रोडक्ट्स बता दी जाऊंगी कि मैंने किस साइट से बाय किए हैं। तो ये मैंने पर्पल से लिया है। तो नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है वो है ये मिक्स की आईलैशेज़। ये 5 पेयर आईलैशेज़ है। मैंने ये पहले भी एक बार परचेज़ किया है तो मुझे बहुत पसंद आई, तो मैंने इसको दोबारा भी परचेज़ किया है। इसकी एक पेयर आईलैशेज़ को मैं 3 से 4 बार बहुत ही आसानी से यूज़ कर लेती हूँ। और मैं आपको सारे प्रोडक्ट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी एंड इनके प्राइसेस मैं आपको यहाँ कहीं स्क्रीन पे दे दूँगी या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। सो ये है मेरा सेकंड प्रोडक्ट, बट हाँ ये मैंने फ्लिपकार्ट से लिया। ओके, सो जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है ये स्टे कोइकी का फाउंडेशन, एंड इसमें मेरा सेट है 3 कैरी ऑन कैरेमल। ये बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है। इसका टेक्सचर बहुत ही स्मूथ है, आप देख सकते हो कितना सही ब्लेंड हो रहा है। और ये इसमें थोड़ा बहुत स्मेल है बस, बाकी ये बहुत सही फाउंडेशन है और मैं इसका रिव्यू करूँगी जब मैं इसे यूज़ करूँगी। और मैंने इसे पर्पल से बाय किया है। इसका प्राइस मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और या फिर यहाँ कहीं स्क्रीन पे दे दूँगी। सो जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है ये एन बाय बे का स्टिक कॉन्टोर इस टाइप का, और इसमें मेरा शेड है टॉफ़ी। मैंने ये कॉन्टोरिंग के लिए है। इसमें आपको कंसीलर के लिए भी शेड्स मिल जाते हैं और कलर करेक्टर्स के लिए भी इसी में शेड्स मिल जाते हैं। तो मैंने ये लिया है कॉन्टोर के लिए और ये मैंने लिया है पर्पल। ओके, सो जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वही एन बाय बे का प्राइमर। ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है। अच्छा, तो मुझसे किसी ने पूछा था कि सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर होता क्या, ये कैसे पता चले, है ना। तो सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर अगर आप जब भी अप्लाई करते हो ना, तो आपकी जो फिंगर्स है ना वो ऐसे वो इतना चिकना होता है कि आपकी जो फिंगर्स है ना ऐसे वो घिसलती है इस टाइप से, तो उससे आपको पता चलेगा कि ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है। इसी से आपका फाउंडेशन जो है इसलिए इतना स्मूथली ब्लेंड होता है because of this silicone based primer. Alright, so जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है ये एन बाय बे का कंसीलर। इसमें मेरा शेड है 1 वाइट एंड मिल्क चॉकलेट वाला, ये शेड है मेरा। अभी ये बिल्कुल पैक्ड है, मैंने इसे नहीं खोला है। Wait a minute. सो ये कुछ इस टाइप का कंसीलर है। आप देखो कितना प्यारा कंसीलर है। और मैं आपको एक बात और बता दूं कि एन बाय बे के और स्टे कोर्की के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं ना जो मैंने बाय किए हैं वो सारे 200 to 300 के अंदर ही हैं। इससे ज़्यादा का मैंने कुछ भी बाय नहीं किया है। तो ये है ये कंसीलर, बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो रहा है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप ये कंसीलर ज़रूर एक बार ट्राई करो। तो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है एन बाय बे का आईलाइनर। ये लिक्विड आईलाइनर है, बहुत ही स्मूथ आईलाइनर। मैंने एक बार इसे निकाल के यूज़ किया है, तो ये बहुत ही प्यारा जेट ब्लैक आईलाइनर है, आप देख सकते हो। एंड इसका प्राइस है I think so 99 और समथिंग, 65 100 के अंदर ही है। ओके, सो जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है ये ब्लू हेवन का प्राइमर। ये भी सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है। इसका फॉर्मूला है oil free non greasy formula है। एंड इसका प्राइस भी 200 to 300 के अंदर ही है। एंड मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप कभी भी प्राइमर लें तो सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर ही लें। लाइक this affordable prices में आपको प्राइमर मिल जाएगा ब्लू हेवन का, एन बाय बे का और स्टे कोर्गी का। ये तीनों प्राइमर बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में हैं और बहुत ही अच्छे हैं, तो आप इनमें से कोई भी ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है ये ओलिविया का पैनकेक। ये 100% वाटर प्रूफ है जैसा कि इसमें लिखा है, बट अभी मैंने इसको यूज़ नहीं किया। मैंने ओलिविया की पेन स्टिक यूज़ करी है, फाउंडेशन स्टिक यूज़ करी है, बट मैंने पैनकेक अभी तक यूज़ नहीं किया, तो मैं इसे यूज़ करूँगी फिर ही आपको बता सकती हूँ। बट इसकी जो फ्रेगरेंस है वो इतनी सुंदर है, इतनी प्यारी फ्रेगरेंस है ना इसकी। इसके साथ आपको ये मिलता है एप्लीकेटर, ये लेकिन बिल्कुल यूज़लेस है, ये मुझे नहीं लगता कि ये वर्क करेगी, बहुत ही हार्श होगा आपकी स्किन पे। सो नेक्स्ट आपको इसमें मिलता है ये डिवाइडर जिसमें वो रखा हुआ था एप्लीकेटर, एंड then आपको मिलता है ये प्रोडक्ट। ये बहुत ही सही स्मेल कर रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है मैं इसे खा जाऊँ, सीरियसली बहुत सही स्मेल कर रहा है ये। तो चलिए मैं भी जब इसे यूज़ करूँगी तो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। सो जो नेक्स्ट है वो है ये ब्लू हेवन का मस्कारा। मेरे पास एक ही मस्कारा था लैक्मे का, तो मैंने सोचा क्यों ना एक और बाय किया जाए। तो ये ब्लू हेवन का वाटरप्रूफ मस्कारा है, मैंने अभी इसे खोला नहीं है, तो जब मैं इसे अप्लाई करूँगी तब मैं आपके साथ इसका रिव्यू भी शेयर करूँगी। तो ये मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट है। और अभी तक मैंने जितने भी बताया आपको, मैंने सारे पर्पल से लिए बाय किए हुए हैं एक्सेप्ट लेसेस के। नेक्स्ट फाउंडेशन है ब्लू हेवन का फाउंडेशन। ये तो सब लोगों ने यूज़ किया हुआ है बहुत। इस बार मैंने कुछ ज़्यादा ही फाउंडेशन वगैरह ख़रीदे हैं क्योंकि मेरे पास थे नहीं, एक दो फाउंडेशन ही थे। तो ये थोड़ा सा ना पिंकिश अंडरटोन में रहता है, बट ये जब आप अप्लाई करते हो ना तो ये आपके फेस के कलर का ही हो जाता है। ये बहुत अच्छा फाउंडेशन है, आप डेली वेयर में इसे आसानी से अप्लाई कर सकते हो। ये SPF के साथ मिलता है आपको, तो आपको अलग से सन प्रोटेक्शन अप्लाई करने की भी ज़रूरत नहीं है। एंड इसका प्राइस है I think so 60 और 70 इसका प्राइस है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, यहाँ कहीं मुझे इसका प्राइस मिल नहीं रहा है अभी। इसका प्राइस मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो जो नेक्स्ट फाउंडेशन है वो है मेबलिन का super stay 24 hour full coverage foundation. ये मुझे लेना था एंड इसमें मेरा शेड है 310 I think so, हाँ 310 मैंने इसमें इसको लिया हुआ है। एंड ओ my God, इसका टेक्सचर देखिए कितना सही टेक्सचर। ये फुल कवरेज फाउंडेशन है, तो आप देख सकते हो ये कितने सही से ब्लेंड हो रहा है। तो जब मैं इसे अप्लाई करूँगी और मैं इसका रिव्यू आपके साथ शेयर करूँगी। एंड ये मैंने लिया है अमेज़ोन से। जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है ये ग्लैम 21 का मेकअप फिक्सर, जो कि है मेकअप फिक्स स्प्रे। ये है 100 ml का, नेट वेट इसका 100 ml है। ये इसकी इनर पैकेजिंग है एंड ये आपको इस टाइप से एक प्लास्टिक पॉलीथीन प्लास्टिक टाइप आपको पैकेजिंग मिलता है। एंड ये एक मिनट, बहुत ही रिफ़्रेशिंग है। एंड ये सूथिंग एंड मॉइस्चराइज़र मिस्ट है, तो इससे आप मेकअप के पहले भी अप्लाई कर सकते हैं। सो या ये है मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट एंड ये मैंने लिया है अमेज़ोन से। नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है ये निविया सॉफ्ट का get party ready berry blossom edition. इसमें मेरे पास येलो वाला है जो कि है ट्रॉपिकल फ्रूट वाला। इसकी स्मेल बहुत अच्छी है, इसकी भी स्मेल बहुत प्यारी है। ये इसकी भी फ्रूटी टाइप स्मेल है। एंड इसका मुझे निविया के मॉइस्चराइज़र्स बहुत पसंद है, बहुत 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 पसंद है, इसलिए मैं वही बाय करती हूँ। फर्स्ट टाइम मैंने बायोटिक का बाय किया है। एंड ये है मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट। जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है ये ब्रशेस, आप देख सकते हो ये बहुत प्यारी ब्रशेस है। ये आपको 10 के सेट्स में मिलती हैं। 1 2 3 4 5, 5 इनमें से आपको फेस ब्रशेस मिलती हैं। ये है पाउडर ब्रश, इसे मैंने एक बार यूज़ किया है। ये है कॉन्टोर ब्रश एंड ये है फाउंडेशन ब्रश जिससे हम फाउंडेशन अप्लाई कर सकते हैं। और ये भी है एक फ्लैट टॉप ब्रश जिससे आप अपना कॉन्टोर भी अप्लाई कर सकते हो प्लस ब्लश अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट ब्रश आपको मिलती है वो ये है फैन टाइप ब्रश। ये बहुत प्यारी ब्रश है। फर्स्ट टाइम मैंने कोई ऐसा ब्रश का शेड लिया है जिसमें कि आपको एक फ़ैन ब्रश मिलती है। एंड इससे मैंने हाइलाइटर अप्लाई किया हुआ है, आप देख सकते हो। इससे बहुत ही अच्छे से हाइलाइटर अप्लाई होता है। एंड आपको ना ये थोड़ा सा वो क्या बोल सकते हैं अपन इसको, थोड़ा सा रिच टाइप की फीलिंग देते हैं, इस टाइप से लाइक, तो ये है। एंड इसमें आपको 5 आई ब्रशेस मिलती हैं, तो ये है 5 आई ब्रशेस।
And then आपको इसमें एक मिलता है फिश टेल, ये ब्रश छोटू सा, ये आपको इससे आप अपनी नोज़ कॉन्टोर कर सकते हो, अपना यहाँ पे ये एरिया कंट्रोल कर सकते हो, ये इसके लिए है। एंड नेक्स्ट आपको इसमें एक और एप्लीकेटर मिलता है, वो ये है, बट ये फाउंडेशन ब्लेंड करने के लिए है, बट मुझे नहीं लगता कि इससे फाउंडेशन ब्लेंड होगा, बट इससे हम कुछ तो यूज़ में लेकर आएंगे। फाउंडेशन मिक्स करने के यूज़ में आ सकता है बस, ये फाउंडेशन ब्लेंड करने के यूज़ में नहीं आ सकता है। तो ये था मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट और ये मैंने लिया है अमेज़ोन से। नेक्स्ट मैंने बाय किया है वो है ये ब्लू हेवन का elegance matte lip colour and ये है शेड, इसका शेड है 11 एंड ये बहुत ही प्यारा ब्राउन न्यूड कलर है, बहुत प्यारा लगेगा जब आप लिप्स में से अप्लाई करोगे। तो ये जो है ये मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट है एंड ये मैंने लिया है पर्पल से। जो लास्ट प्रोडक्ट है वो है ये नेक पीस। ये बहुत ही प्यारा नेक पीस है, मैंने इसे एक शादी में पहन लिया है एंड ये बहुत ही सुंदर लगता है। आप देखो, ये बहुत ही सुंदर नेक पीस है। ये यहाँ पे एक मल्टी कलर्स की ये डिटेलिंग दी हुई है एंड यहाँ पे ये क्या बोलते हैं, पीरल्स बोलते हैं ना, बहुत ही प्यारा नेक पीस है। सबने तारीफ़ की थी, मैंने पहना था, सबने तारीफ़ की थी। ये बहुत प्यारा नेक पीस है एंड इसके साथ आपको ये मल्टी कलर इयररिंग्स भी मिलते हैं लाइक this. सो ये था मेरा नेक्स्ट प्रोडक्ट, लास्ट नहीं था। उसके बाद मैंने, और ये मैंने अमेज़ोन, और ये जो मैंने लिया है वो अमेज़ोन से लिया है। ओके, सो जो लास्ट प्रोडक्ट है वो है ये सिल्क लेंस का eye lens solution. क्योंकि मैंने अभी अभी लेंस अप्लाई करने स्टार्ट किए हैं तो मुझे एक सॉल्यूशन तो चाहिए ही था, तो ये मैंने बाय किया है और ये मैंने लिया है फ्लिपकार्ट से। So yeah, that's it for the today's video guys. If you guys find this video helpful then please let me know in the comment section below. Like my video, share it with your friends and family, subscribe to my channel, also press the bell icon which is right next to the subscribe button. I will see you guys in my next video. Till then, take care, be happy and bye bye.